हेलो व्यूअर्स, आज हम लोग देखने वाले हैं मेटफॉर्मिन के बारे में। मेटफॉर्मिन एक हाइपोग्लाइसेमिक एजेंट है जिसका यूज हम टाइप टू डायबिटीज़ के मैनेजमेंट में करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मेटफॉर्मिन का INTRODUCTION, उसके SAFETY ALERTS और कॉम्बिनेशंस के बारे में। तो चलिए देखते हैं। मेटफॉर्मिन के क्लास ऑफ ड्रग्स के बारे में देखें तो ये बाइगोनाइड्स के अंतर्गत में आता है। बाइगोनाइड्स बेसिकली इसके केमिकल स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट है metformin first line of oral therapy है, यानी किसी भी प्री डायबिटिक हो या प्योरली डायबिटिक पेशेंट है तो जो पहला जो ओरल थेरेपी दिया जाएगा वो होगा आपका मेटफॉर्मिन। अब हम लोग देखते हैं कि मेटफॉर्मिन किस प्रकार से डायबिटीज़ के केस में हमें मैनेजमेंट प्रोवाइड कराता है। मेटफॉर्मिन इंसुलिन सेंसिटिविटी को बढ़ाता है और ये कैसे बढ़ाता है? पहला है metformin reduce hepatic glucose production. Liver में शरीर के ज़रूरत के अनुसार ग्लूकोज का प्रोडक्शन होता है, मेटफॉर्मिन उसी ग्लूकोज को बनने से रोकता है। दूसरा, metformin reduce intestinal absorption. Intestine में जो भी हम लोग खाना खा रहे हैं उसमें मौजूद कार्बोहाइड्रेट का एब्जॉर्प्शन को भी मेटफॉर्मिन रिड्यूस कर देता है, जिसके कारण कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर में नहीं आ पाता। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट ही हमारे शरीर में ब्रेकडाउन होके शुगर और ग्लूकोज का निर्माण करता है। नेक्स्ट है metformin increase skeletal muscles glucose uptake. Metformin के कारण ही स्केलेटल मसल ज़्यादा से ज़्यादा ग्लूकोज अपटेक करने लगता है, यूज करने लगता है। नेक्स्ट है metformin delayed gastric emptying and reduce appetite, यानी जब पेट हमारा भरा हुआ है उसमें फूड कंटेंट मौजूद है, उसको खाली होने का जो प्रक्रिया है उसको स्लो डाउन कर देता है, देरी कर देता है, जिसके कारण हमारा पेट भरा भरा सा लगता है और भूख जल्दी नहीं लगती, जिसके कारण डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बोल लीजिए बॉडी वेट भी धीरे धीरे घटने लगता है। नेक्स्ट है इंडिकेशंस, यानी कि यूज़ मेटफॉर्मिन का। ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं कि metformin type two diabetes mellitus के केस में यूज होता है। दूसरा है पीसीओडी। पीसीओडी यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम। पीसीओडी एक फीमेल रिलेटेड डिसऑर्डर है जिसमें कि मेल सेक्स हार्मोन की अधिकता हो जाता है वो या बढ़ जाता है। इसमें और कई प्रकार के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि irregular period, severe acne, pimples, fatigue जैसा थका थका सा लगेगा, एबनॉर्मल फेशियल हेयर यानी कि चेहरे पे बाल आ जाएँगे, वेट गेन होगा, ओवेरियन सिस्ट हो जाएगा। पीसीओडी उतना सीवियर नहीं है, लेकिन पीसीओडी अगर अनट्रीटेड रहा तो पीसीओएस हो सकता है, जो कि मोर सीवियर है as compare to PCOD. PCOD की कंडीशन में इंसुलिन रेसिस्टेंस भी बढ़ जाता है, यानी कि इंसुलिन सही से शरीर पे काम नहीं कर पाता, तो उस कंडीशन में भी पीसीओडी के कंडीशन में भी इंसुलिन रेसिस्टेंस को घटाने के लिए भी मेटफॉर्मिन का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है H I V induce non alcoholic fatty liver. H I V के कंडीशन में अगर नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर होता है तो उस कंडीशन के ट्रीटमेंट में भी हम लोग मेटफॉर्मिन का यूज करते हैं।
अपार्ट फ्रॉम दैट अभी ऑन गोइंग रिसर्च है कि पैनक्रियाटिक कैंसर के ट्रीटमेंट में भी इसको यूज़ करेंगे, जो कि डायबिटीज़ मेलाइटस के केस में होता है। इसके अलावा एंटी एजिंग प्रॉपर्टी का ट्रायल भी मेटफॉर्मिन को लेकर के चल रहा है। आपको बताते चलें कि मेटफॉर्मिन ओल्डर पेशेंट और जो लीनर प्री डायबिटिक है, यानी कि पतले दुबले जो पेशेंट है, उन पे सही से काम नहीं करता, ऐसा स्टडीज बताती है। नेक्स्ट है डोज एंड डोजेस। डोज की ओर देखें तो मार्केट में ये टैबलेट के फॉर्म में उपलब्ध होता है। इसका स्ट्रेंथ देखें तो ये 250, 500, 850 और 1000 mg में उपलब्ध होता है। इसमें स्पेशल डोजेस फॉर्म में भी उपलब्ध है, जैसे कि एक्सटेंडेड रिलीज और सस्टेन रिलीज में ये टैबलेट आपका स्लोली मेटफॉर्मिन को शरीर में छोड़ता जाएगा। मैक्सिमम डोज के बारे में अगर बात करें कि एक दिन में 24 आवर्स में हम कितना कंज्यूम कर सकते हैं मेटफॉर्मिन को, तो वो होता है 2500 mg, वो भी डिवाइडेड डोज में, not in single dose, divide dose में, मतलब कि सुबह दोपहर शाम, यानी कि दिन में दो बार या तीन बार इसको ले सकते हैं। पीडियाट्रिक के केस में जो पेशेंट 10 साल से ऊपर है वो इनका इस्तेमाल कर सकते हैं on the medical supervision. Next है SAFETY ALERTS. SAFETY ALERTS के बारे में देखें तो इसमें साइड इफेक्ट अगर देखते हैं सबसे पहले तो मोस्टली इसमें गैस्ट्रिक साइड इफेक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है, यानी कि पेट से रिलेटेड साइड इफेक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है, जैसे कि डायरिया, इनडाइजेशन यानी अपच होगा, खाना सही से नहीं पचेगा, फ्लैटुलेंस यानी कि गैस फॉर्मेशन होगा, apart from that lack of energy यानी एनर्जी की कमी देखने को मिलेगी, और टेस्ट डिस्टर्बेंस होगा यानी कि जवान में यानी कि मुख में, हम लोग के मुंह में, माउथ में मेटालिक टेस्ट भी देखने को मिलता है। मोस्ट ऑफ द जो साइड इफेक्ट है अपने आप डिसअपियर हो जाते हैं जैसे जैसे बॉडी मेटफॉर्मिन के साथ एडजस्ट करती है। नेक्स्ट है रेनल एंड हेपेटिक डिसऑर्डर। अगर किसी पेशेंट को किडनी इशू है और लिवर इशू है, उसमें कोई डिसऑर्डर है, कोई प्रॉब्लम है, तो फिर ये दवाई प्रिकॉशन के साथ लिया जाना चाहिए। और जब भी आप डॉक्टर से मिलते हैं तो उनको बता दीजिए अगर आपको आप किडनी और लीवर में अगर कोई इशू है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आप मेटफॉर्मिन का कंज्यूम कर रहे हैं, उसका यूज कर रहे हैं, तो रेगुलर मॉनिटर भी जरूरी है किडनी और लीवर के फंक्शन का। तो इसी के लिए जीएफआर यानी कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट और क्रिएटिनिन रेगुलर इंटरवल में चेक होना चाहिए। नेक्स्ट है लैक्टिक एसिडोसिस। एक ऐसा कंडीशन है जिसमें कि ब्लड में लैक्टिक एसिड का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। लैक्टिक एसिड एक सीवियर इशू है मेटफॉर्मिन के केस में अगर देखें, लेकिन बहुत ही रेयर है। ये तीस हज़ार पेशेंट में सिर्फ एक पेशेंट में देखने को मिलता है। अगर पेशेंट का किडनी में कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है, कोई डिसऑर्डर है, तो उसमें फिर और लैक्टिक एसिडोसिस होने का चांस बढ़ जाता है। नेक्स्ट है, अगर हम लोग प्रोलॉन्ग्ड यूज करते हैं, लंबे समय से अगर हम लोग मेटफॉर्मिन यूज करते हैं तो विटामिन बी ट्वेल्व डिफिशिएंसी देखने को मिलता है। इसी के लिए जो डॉक्टर्स है, जब भी कोई पेशेंट मेटफॉर्मिन यूज करता है तो उनको मिथाइल कोबालामिन का टैबलेट या सप्लीमेंट अलग से उनको देते हैं। मिथाइल कोबालामिन साइंटिफिक नाम है विटामिन बी ट्वेल्व का, तो उनको अलग से दिया जाता है क्योंकि अगर विटामिन बी ट्वेल्व का डिफिशियंसी होगा तो आपको न्यूरोपैथी वगैरह हो सकता है। नेक्स्ट है कॉर्टिकोस्टेरॉइड, जैसे कि प्रेडनिसोलोन, बेटामेथासोन, बुडेसोनाइड, फिर है thiazide diuretics, oral contraceptives, phenytoin, thyroid agent जैसे कि थायरोक्सिन वगैरह लेते हैं। ये सारे ड्रग्स ग्लूकोज लेवल को बढ़ाते हैं, यानी कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये सारे ड्रग्स मेटफॉर्मिन की एक्टिविटी को डिस्टर्ब करते हैं, तो इसको प्रिकॉशन के साथ इसको लिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है प्रेगनेंसी के केस में ये कैटेगरी बी में आता है मेटफॉर्मिन, तो यानी कि ये सेफर साइड है। ऐसा डायबिटीज़ जो कि प्रेगनेंसी के समय होता है उसको जेस्टेशनल डायबिटीज़ बोलते हैं, और वो प्रेगनेंसी के साथ ही फिर उसको अगर मैनेज करके रखेंगे फिर डॉक्टर के द्वारा तो फिर चला भी जाता है। अब हम लोग देखने वाले हैं मेटफॉर्मिन के कॉम्बिनेशन के बारे में जो मार्केट में अवेलेबल है। तो सबसे पहले है हमारे पास मेटफॉर्मिन विद ग्लिमिपिराइड और ग्लिक्लाजाइड। ग्लिमिपिराइड, ग्लिपिजाइड SULFONYL UREA के अंतर्गत में आता है। SULFONYL UREA इंसुलिन सेक्रेशन के लिए स्टिमुलेट करता है बीटा सेल को, यानी कि ये इंसुलिन के सेक्रेशन को बढ़ाता है। फर्स्ट जनरेशन में क्लोरप्रोपामाइड, टॉलब्यूटामाइड वगैरह आता है। सेकेंड जनरेशन में ग्लिमिपिराइड, ग्लिपिजाइड, ग्लिक्लाजाइड वगैरह इसमें आता है। कहीं कहीं इसको थर्ड जनरेशन के भी नाम से हम लोग बोलते हैं। हाइपोग्लाइसीमिया का केस इसमें देखने को मिलता है, वेट गेन देखने को मिलता है। इवन इसमें सल्फा एजेंट है, यानी कि सल्फा मोइटी है। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसी के लिए इसमें एलर्जिक रिएक्शन भी देखने को कई बार मिलता है। जीआईटी इशू इसमें भी देखने को मिलता है, जैसे कि diarrhoea, even constipation, sometimes flatulence, gas formation, ये सभी हम लोग को SULFONYL UREA अगर यूज़ करते हैं तो हम लोग को देखने को मिलता है। थर्ड नंबर हम देखेंगे ट्रिपल ड्रग कॉम्बिनेशन है metformin, glimepiride and pioglitazone. Pioglitazone thiazolidinediones के क्लास में आता है। PIOGLITAZONE के अलावा इसमें रोजिग्लिटाजोन भी आता है। PIOGLITAZONE METFORMIN जैसा ही काम करता है, यानी कि ये इंसुलिन के सेंसिटिविटी को बढ़ाता है हमारे शरीर में, और साथ ही साथ ये फैट को और बैड कोलेस्ट्रॉल को भी रिड्यूस करता है। लेकिन एक प्रॉब्लम है PIOGLITAZONE के साथ कि ये एडिमा को हमारे शरीर में बढ़ाता है। एडिमा यानी कि वाटर अकुमुलेशन हमारे शरीर में बढ़ जाता है, वाटर एक जगह पे जमा होने लगेगा, जैसे कि आपको मुंह सूजा सूजा सा या चाहे कोई बॉडी पार्ट सूजा सूजा सा लगेगा, फूला फूला सा लगेगा, स्वेल हो जाएगा। तो उस कंडी वो एडवर्स इफेक्ट PIOGLITAZONE के साथ देखा गया है। और देखें तो वेट गेन का समस्या भी PIOGLITAZONE के साथ होता है। साथ ही साथ हार्ट फेलियर का केस भी PIOGLITAZONE के यूज करने के साथ बढ़ जाता है, और ख़ास करके फीमेल में ऑस्टियोब्लास्ट फॉर्मेशन भी डिक्रीज होता है, जिसके कारण बोन फ्रैक्चर वगैरह का चांसेस बढ़ जाता है। तो फोर्थ नंबर पे हमारा है METFORMIN, GLIMEPIRIDE and VOGLIBOSE. यहाँ पे एक नया ड्रग्स आया है जिसका नाम है VOGLIBOSE. VOGLIBOSE alpha glucosidase inhibitors है। अल्फा ग्लूकोसिडेज रिस्पॉन्सिबल होता है कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म में, यानी कि कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म जब होगा तो कार्बोहाइड्रेट फिर ग्लूकोज में, फ्रुक्टोज में टूटेगा, यानी शुगर हमारे शरीर में आएगा। अल्फा ग्लूकोसिडेज इनहिबिटर्स यानी कि वोग्लिबोस पोस्ट पेरेंडियल हाइपरग्लाइसेमिया को कंट्रोल करने में मदद करता है। खाना खाने के बाद हमारे शरीर में ग्लूकोज का मात्रा बढ़ने लगता है, तो जिसको हम लोग पोस्ट पेरेंडियल हाइपरग्लाइसेमिया कंडीशन बोलते हैं। तो उसको कंट्रोल करने के लिए वोग्लिबोस इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। तो इसको जब भी लेना है, खाना खाने से पहले या खाना खाने के साथ इसको लेना है, ताकि ये सही से उसको काम कर सके। वोग्लिबोस भी अगर हम लोग यूज करते हैं तो उसके साथ गैस्ट्रिक इश्यूज देखा गया है, जैसे कि फ्लैटुलेंस, गैस फॉर्मेशन होगा, एब्डोमिनल पेन हो सकता है क्योंकि कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म डिले हो रहा है, लेट से हो रहा है, और इसमें किसी प्रकार का हाइपोग्लाइसेमिया वाला कंडीशन नहीं होता है कि शुगर जरूरत से ज़्यादा घट गया। फाइव सिक्स सेवन में आपका है मेटफॉर्मिन के साथ सिताग्लिप्टीन, विल्डाग्लिप्टीन और टेनेलिग्लिप्टीन। ये सारे जितने भी ग्लिप्टीन्स हैं ये DPP-4 इनहिबिटर्स हैं। इन शॉर्ट हम लोग इसको ग्लिप्टीन्स भी बोलते हैं। ग्लिप्टीन्स भी फ्रीक्वेंटली यूज होता है either with metformin with combinations या अलग-अलग भी इसको यूज करते हैं। ग्लिप्टीन्स भी वेल टॉलरेटेड है और इसके यूज करते समय किसी भी प्रकार का वेट गेन की समस्या देखने को नहीं मिलता। फिर भी इसके साइड साइड इफेक्ट जुड़ा हुआ है और इसका जो मेजर साइड इफेक्ट देखा गया है वो है आपका पेनक्रियाटाइटिस, यानी कि इन्फ्लेमेशन इन पेनक्रियाज, पेनक्रियाज में सूजन आ जाएगा। नेक्स्ट है नेसोफ्रेंजाइटिस। नेसोफ्रेंजाइटिस साइड इफेक्ट भी इसके साथ देखा गया है, यानी कि नेजल पैसेज और फेरेंक्स में भी इन्फ्लेमेशन इसमें देखा जाता है। अपार्ट फ्रॉम दैट मेटफॉर्मिन के साथ डापाग्लिफ्लोजिन भी यूज किया जाता है in order to manage type two diabetes mellitus, जिसका वीडियो पहले ही बनाया जा चुका है। Thanks for watching. Content अगर आपको सही लगा है तो उसको लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में करिए। Thank you.